फिरुजबाद के थाना रामगड के नगला कोठी मोले में पारशत की दबंगई आए सामने बिनमा बाप के बच्चों के मकान पर दबंग पारशत कर रहा जबरज़सी कबजा पारशत की दबंगई का वीडियो आप साफ देख सकते है कि किस तरह पारशत के गुर्गे दिवार पर चड़ कर दिवार को तोड़ती नजरा रहे है दरसल मामला दिनांग 24 दिसंबर का है जब शेत्रिय पारशत और उसके गुर्ग गुड़ु के मकान पर कबजा करने पहुचे गुड़ु के माता पिता का देहान हो चुका है गुड़ु के तीन बड़े और भाई है जो की अलग-अलग रहते है इस मकान में गुड़ु और गुड़ु की दो भेने रहती है जिन में से एक मानसिक विशिप्त है दबंग पारशित का कहना है कि गुड़ु के बड़े भाई आसिव ने यह मकान मुझे बेच दिया है जबकि उक्तमकान सरगिया पिता अब्दुललतीफ के नाम है अभी कोई भी हिस्सान नहीं हुआ तो आसिव कैसे बेच सकता है गुड़ु ने बताया कि दबंग पारशित ने घर में घुसते ही गाली गलोच की और मकान को तोड़ना शुरू कर दिया जिस पर हमने 112 नमबर पर कॉल किया 112 नमर पुलिस आई और उससे बात की और मेरे बड़े भाई आरीफ और अरकम पारशित के भाई को ठाने ले गई लेकिन अरकम पारशित के गुरु मकान के सामनी की दिवार तोड़ कर घर में ताला लगा कर चले गए अब ऐसे सदी में बे सारा भाई बहन को कोई सहारा नहीं है गुडो की बहन ने पुलिस और प्रशासन से गुहार लगाए कि हमारी मदद की चाए हमारा खाने पीने के बरतन और गैस हमारे गरम कपड़े रजाई बिस्तर सब कमरे में बन है जिसमें दबंग पारशत ताला लगा कर चला गया है पुलिस हमारी सुनवाई नहीं कर रही है पुलिस और प्रशासन से गुहार लगाई है ताला खुलवा दिया जाए जिससे हम अपने घर में रह सके आप देख सकते हैं कि वीडियो में पारशत खुद बोल रहे है मैंने ताला लगाया है इससे आप अंदासा लगा सकते हैं कि पारशत कितना दबंग है पारशत की दबंग आई सामने आई फिरोजा बाद से रिपोर्टर रिहान अली इन बीसे नियूस नाकपुर